मकर राशि वाले दोस्तों, ग्रह गोचर के अनुसार फरवरी माह जोश, उत्साह, उमंग और ऊर्जा शक्ति का भाव लेकर आएगा। राशि में ऊर्जा कारक सूर्य का संचार तो बुद्धि स्थान पर ऊर्जा कारक मंगल के संचार से नवीन ऊर्जा शक्ति का संचार होगा। लंबे समय से आत्मविश्वास में महसूस हो रही कमी भी दूर होगी। उच्च मनोबल देखने को मिलेगा। इसलिए फरवरी माह कुछ कर गुजरने और जोखिम लेने के उद्देश्य से महत्वपूर्ण बना हुआ है। आपका अपने प्रति विश्वास और बुलंद इरादे जीवन में आगे बढ़ने तथा कुछ नया करने के लिए उपयोगी साबित होंगे। इसलिए ऊर्जा शक्ति और मिले मौके का उचित लाभ उठाएं। नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर राजेश कालिया हार्दिक स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel Akshit astro master में। मेरे मकर राशि वाले दोस्तों, कैसे हो दोस्तों? वैसे भी साढ़े साती का अंतिम चरण शुरू हो चुका है, इसलिए चिंता का कोई विषय नहीं है। यह अंतिम चरण पिछले चरणों की तुलना में काफी सकारात्मक रहेगा। फिलहाल इस वीडियो में फरवरी माह की बात करेंगे, विस्तार से जीवन के सभी महत्वपूर्ण पहलुओं पर चर्चा करेंगे। मैं बिना कोई आलतू फालतू बात किए बगैर सीधी, स्पष्ट और सटीक बात करने में अधिक विश्वास रखता हूं। दोस्तों, शुरुआत करते हैं स्वास्थ्य से। राशि स्वामी शनि राशि परिवर्तन कर पहले से अधिक मजबूत स्थिति में आ चुका है, क्योंकि कुंभ राशि में शनि के बेहतरीन परिणाम देखने को मिलते हैं। राशि स्वामी का द्वितीय भाव में संचार स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से उत्तम है। मकर राशि वाले मेरे वह दोस्त जो लंबे समय से अनावश्यक मानसिक अशांति से गुजर रहे थे, अब वह उस स्थिति से बाहर आएंगे। आत्मविश्वास मजबूत होगा तथा आत्मविश्वास की मजबूती स्वास्थ्य को बेहतर बनाएगी। परंतु तेरह फरवरी के बाद अपने दांतों और पेट का खास ध्यान रखें। मेरे वह दोस्त जो पहले से ही इनसे संबंधित किसी समस्या से गुजर रहे हैं, उनको अधिक सतर्क रहने की आवश्यकता रहेगी। वाणी का भी सोच विचार कर प्रयोग करें। इसके अलावा स्वास्थ्य के संबंध में कोई बड़ी परेशानी की संभावना नहीं है। बात करें शिक्षा की तो विद्यार्थियों के लिए फरवरी माह काफी अनुकूल बना हुआ है। पूर्णिमा पंचम भाव पर पराक्रमी मंगल संचार करेगा तो पंद्रह फरवरी से पंचम भाव का स्वामी शुक्र भी उच्च राशि में गोचर करेगा। इससे विद्यार्थियों को अपनी मेहनत का पूरा फल सफलता और उन्नति के रूप में मिलेगा। वह विद्यार्थी जो प्रतियोगी परीक्षाओं में सम्मिलित होने का विचार बना रहे हैं, पंद्रह फरवरी के बाद समय की शुभता का भरपूर लाभ मिलेगा, निश्चित ही सम्मिलित हो सकते हैं।
ऑनलाइन क्षेत्र से संबंधित विद्यार्थियों के लिए यह समय किसी वरदान से कम नहीं है। ऑनलाइन क्षेत्र में बहुत अच्छा कार्य करेंगे, सफलता आपके कदम चूमेगी। कुल मिलाकर फरवरी माह में विद्यार्थियों की मेहनत रंग लाएगी। बात करें प्रेम संबंधों की तो आपकी राशि के लिए प्रेम प्यार भाव के स्वामी, प्रेम प्यार, रोमांस और भोग विलास कारक शुक्र है। फरवरी माह में शुक्र की उच्च स्थिति प्रेम संबंधों को नई ऊंचाइयों पर ले जाएगी। प्रेम संबंधों और रोमांस के मोर्चे पर आनंद, रोमांच और प्रसन्नता की अनुभूति करेंगे। इस माह प्रेमियों को अपने प्रेमीजन के साथ घूमने फिरने, मौज मस्ती करने और समय व्यतीत करने के अनुकूल अवसर मिलेंगे। घर से बाहर रेस्टोरेंट वगैरह में स्वादिष्ट व्यंजन खाने का आनंद प्राप्त करेंगे। प्रेमीजन के साथ सोशल मीडिया पर भी अच्छा समय व्यतीत करेंगे। दोस्तों, 15 फरवरी के बाद सिंगल दोस्तों के सोशल मीडिया पर नए प्रेम प्रसंगों की शुरुआत हो जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है। पूर्ण माह प्रेम प्यार भाव पर गर्म ग्रह मंगल भी संचार करेगा, इसलिए आप कभी कभार प्रेमी जन को डांट फटकार भी लगा देंगे, पर शुक्र की शुभता प्रेम संबंधों को मधुर और मजबूत बनाए रखेगी। कोई नकारात्मक प्रभाव देखने को नहीं मिलेगा। फिर भी क्रोध, वाणी और व्यवहार के प्रति सजग रहें। कुल मिलाकर फरवरी माह में प्रेम संबंधों में एक नई ऊर्जा का संचार होगा। अब बात करते हैं शादीशुदा दोस्तों अर्थात दंपत्य जीवन की। दोस्तों, लंबे समय से आपकी राशि का दंपत्य भाव शनि की कुदृष्टि से ग्रस्त चल रहा था। इससे जीवन साथी के सुख, स्नेह, सहयोग, स्वास्थ्य और स्वभाव पर काफी विपरीत प्रभाव पड़ रहा था, परंतु अब दंपत्य भाव शनि की कुदृष्टि से मुक्त हो चुका है। दंपत्य जीवन के संबंध में यह बहुत बड़ा सकारात्मक परिवर्तन है। पिछले समय से दंपत्य जीवन में पेश आ रही परेशानियों से राहत मिलेगी। पति पत्नी के मध्य चले आ रहे पुराने गिले शिकवे भी दूर होंगे। दोस्तों, अब गुरु की दंपत्य भाव पर पड़ रही उच्च दृष्टि का लाभ मिलना शुरू हो जाएगा। मकर राशि वाले शादी योग्य उम्र के अविवाहित दोस्तों को भी इस दृष्टि का बहुत बड़ा लाभ मिलेगा। शादी विवाह के रास्ते आ रही अड़चने दूर होंगी तथा शादी विवाह का रास्ता साफ होगा, बात आगे बढ़ेगी। कुल मिलाकर जैसे जैसे फरवरी माह व्यतीत होता जाएगा, दंपत्य सुखों में वृद्धि होती जाएगी, सुख शांति और प्रसन्नता का माहौल बनेगा। दोस्तों, अब ग्रहों के राशि परिवर्तन पर एक नजर डालते हैं और साथ साथ में बात करेंगे भाग्य, धन, करियर, सुख संपत्ति, संतान, निवेश, विदेश, व्यापार और शत्रुओं के संबंध में मकर वालों के लिए फरवरी माह की ग्रह गोचरीय स्थिति क्या लेकर आ रही है। फरवरी माह में कुल 3 ग्रहों सूर्य, बुध और शुक्र का राशि परिवर्तन है। इनमें से शुक्र और बुध का राशि परिवर्तन आपके लिए अत्यधिक महत्वपूर्ण रहेगा। सबसे पहले बुध का राशि परिवर्तन है। 7 फरवरी तक बुध द्वादश भाव बाधक स्थान पर संचार करेगा।
इस भाव पर बुध नकारात्मक ऊर्जा पैदा करता है। व्यर्थ की चिंता परेशानी लगी रहती है। भाग्य के सुख एवं सहयोग में भी कमी महसूस होती है। दोस्तों, सात फरवरी को बुध राशि परिवर्तन कर प्रथम भाव अर्थात आपकी राशि में प्रवेश कर जाएगा। व्यर्थ की चिंता परेशानी और अनावश्यक खर्चों से राहत मिलेगी। बुद्धि का व्यर्थ के कार्यों में उपयोग नहीं करेंगे तथा बुद्धि बल में वृद्धि होगी। भाग्य का सहयोग मिलेगा। व्यापारी दोस्तों को भी बहुत बड़ी राहत मिलेगी। व्यापार में तेजी के अनुकूल अवसर प्राप्त होंगे। राशि में सूर्य और बुध का युति योग बौद्धिक क्षमता में वृद्धि करेगा। आपकी राशि पर बुध लगभग 20 दिन 7 फरवरी से लेकर 27 फरवरी तक संचार करेगा। बुध के संबंध में यह समय अनुकूल रहेगा। सरकार या सरकारी टेंडर से जुड़ा हुआ कोई कार्य करना है तो 13 फरवरी तक उस कार्य को निपटा लेना अधिक बेहतर रहेगा, क्योंकि बुध के बाद ग्रहों के राजा प्रतापी सूर्य का राशि परिवर्तन है। 13 फरवरी को सरकार, राज्य, उच्च पदवी, मान सम्मान, पिता और आरोग्यकारक सूर्य राशि परिवर्तन कर द्वितीय भाव में शनि के साथ युति योग बनाएगा। अब दो अतिशत्रु ग्रहों का द्वितीय भाव पर युति योग धन, वाणी और कुटुंब के संबंध में कुछ नकारात्मक रहेगा। दोस्तों, इस अवधि में धन का लेन देन सावधानी पूर्वक करें। आंखें बंद कर किसी पर भी विश्वास ना करें। वाणी पर नियंत्रण रखें। वाणी के द्वारा कुवचन और कटुवचन का प्रयोग कुटुंब की सुख शांति को प्रभावित कर सकता है। सरकारी मामलों से दूरी बनाकर रखें, नहीं तो दंड स्वरूप कोई सरकारी जुर्माना वगैरह हो सकता है। धन भाव पर शुक्र का संचार उत्तम बना हुआ है। वैसे पूर्ण माह शुक्र का संचार बेहतर बना रहेगा। 15 फरवरी तक शुक्र धन भाव पर संचार करेगा। इस अवधि में बुद्धि, वाणी और संतान के माध्यम से धन लाभ के अवसर पैदा होंगे। 15 फरवरी को शुक्र राशि परिवर्तन कर तृतीय भाव और अपनी उच्च राशि में प्रवेश कर जाएगा। आपकी राशि के लिए शुक्र संतान और कर्म भाव का स्वामी भी है, इसलिए शुक्र की उच्चतम स्थिति संतान और करियर के दृष्टिकोण से भी उत्तम रहेगी। करियर में स्थिरता आएगी, संतान सुख में वृद्धि होगी। संतान के साथ कोई पुराने गिले शिकवे हैं तो वह भी काफी हद तक दूर हो जाएंगे। निवेश कार्यों से जुड़े दोस्तों को भी शुक्र की शुभता का लाभ मिलेगा। दोस्तों, तृतीय भाव पर गुरु और शुक्र की शुभता का लेखन और संचार कार्यों से जुड़े दोस्तों को भी बहुत लाभ मिलेगा। मेरे वह दोस्त जो ब्लॉग, यूट्यूब, फेसबुक और अन्य ऑनलाइन संबंधित कोई रोजगार करते हैं, वह अपने क्षेत्र में बहुत अच्छा कार्य करेंगे, सफलता मिलेगी। मेहनत, बुद्धि बल और क्रिएटिविटी का पूर्ण फल लाभ के रूप में मिलेगा। छोटे भाई बहनों और पड़ोसियों के साथ स्नेह और मधुरता में वृद्धि होगी।
कानों से संबंधित किसी परेशानी से गुजर रहे हैं तो उसमें भी बहुत बड़ी राहत मिलेगी। मास के अंत में गुरु और शुक्र की मजबूत स्थिति के साथ आप मार्च माह में प्रवेश करेंगे। आगे की चर्चा हम मार्च माह के राशिफल में करेंगे। दोस्तों, आपको यह वीडियो कैसी लगी कृपया लाइक, शेयर, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।